दोस्तों अगर आप लोग एंजलवन में अकाउंट उपन करना चाहते हो और चाहते हो कि आप लोगको एंजलवन अकाउंट उपन करने के साथ सब 500 रुपय का बोनस मिले और आपका अकाउंट तुरंत एक्टिवेट हो जाए तो आप लोगों को एक छोड़ा सा प्रोसेस को तो उसे डिलीट कर दीजिये आपको इस लिंक से यहां पर जा करके अंजलवन को PlayStore से डांटव करना देखिए मैं आपकी इस अललुक कर ले ना है अब यहां पर आपको डांटोड करलीनह लिए तो ज पर यह डांटोड हो रहा है डाउनोट होने के बाद आप लोगो यहाँ पर open कर लेना है इस app को open करने के बाद आपको नीचे दो बटन मिले है login और sign up आप लोग नया account open कर रहा है तो आपको sign up के button पर click करना है नीचे मैं सरक्ली की help से आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर आप लोगो यहाँ पर mobile नंबर डालना है जो आपके आधार कार्ट से लिंक है और गाइस रफल कोड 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 डालना है full capital letter में A B A M M यह आप लोग डालेंगे यह कोड तो आप लोगो इंस्टेंट आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आप लोगो 50 रुपए का वोनस मिलेगा अकाउंट ओपनिंग पर और अगर आप लोग किसी को रेफर करते हो तो आप लोगो पास्तों रुपए का वाउचर आएगा और आप लोगो लाइफटाइम फ्री डिलिविटेट्स मिलने वाल अप लोगों यहाँ पर अपना डालना है जैसे राट साड़ आप लोगों यहाँ पर पैंकार्ट बैंक डिटेल्स सब डालनी पड़ेंगी एक ही परसन की अब यहाँ पर कोई भी जीमेल अकार्ट आप से लेट कर लिजए अपने मोगाल का जो आपको एंजली वन से इसे करने का अब आप लोग को यहाँ पाप pen card का number डालना है इसलिए मैंने कहता कि 18 साल से जो कोई उपर हो उसी का आप लोग account open कर सकते हैं तो यहाँ पाप pen card number डाले हैं उस person का जिसका आप लोग account open कर रहे हैं सारी details same person की डालिएगा आप guys यहाँ पर मैंने डाल दिया है pen number इसके बाद नीचे blue को लगए button पर click कर देना है आप लोगों को आपके सामने एक नया page open होचा है डीजी locker का आपको यहाँ पर यह box बना हुआ इस पर tick कर देना है और फिर यह blue को लगए button बना हुआ इस पर click कर देना है आप लोगों को यहाँ पर आधार नंबर डालना है अपना आधार नंबर डाल दीजे आप जिसका वी account open कर रहे हैं उसको आधार नंबर डालकर next पर click कर देना है आप जो आधार से लिंक mobile नंबा होगा उसमें आएगा OTP आप लोगो ऊपर उस mobile नंबर के लास्ट के टू डिजिट भी दिख रहे हैं तो आप वो OTP फिल कर दीजिए और नीचे submit के बटन पर click कर देज ग्रीन कलर पर जो बना हुआ है अगर आपको अपना डिजिट करने को भी आसरता है तो कोई भी पिन डाल दीजेगा अगर आपको अपना पिन याद नहीं है तो फॉर्गेट पर click करके पिन बना लीजेगा फिर उसके बाद आपको यह डालना है अगर कोई प्रॉब्लम जाए तो आप मुझे comment box में जरू बताइएगा मैंने यहाँ पर पिन डाल दिया डिजी लोकर का अपने और डन के बटन पर यहाँ नीचे click कर देना ग्रीन गलर से जो लिखा हुआ है इसके बाद गैस अब आपको यहाँ पर नीचे अलाव पर क्लिक करें यह साइट डिटेल्स दिख रहे हैं अलाव पर क्लिक करें ब्लू गलर से जो लिखा हुआ है यह कुछ basic सी information माँग रहा है यह government का process होता है अब यहाँ पर आप लोगों को अपना bank account number डालना है दोबारा से bank account number डालना है फिर IFSC code डालना है यह तीनों चीज़ा आपको डालना है bank account उसी का डालेगा जिसका आप लोग account open कर रहे हैं ताकि कोई भी problem ना हूँ आपको अकाउंट इंस्टन्ट एक्टिवेट हो जाए और आपको 500 रोगा bonus भी फ्री में मिल जाए यहाँ आप मैंने bank account number डाल दिया मैं IFSC code भी डाल देता हूँ यह डालने का मैंने नीचे बटन पर क्लिक कर दिया यह verify हो रहा है यह 10 से 15 सेंड लेता है बास और देखी यह verify हो गया अब आप लोगों यहाँ पर open camera पर क्लिक करना है selfie लेने के लिए और एक सापसी जिसका अपने account उपन कर रहा है उसके एक सापसी selfie क्लिक कर लेनी है अगर आपका यह camera open ना हो तो आप मुझे comment box में बताएगा इसका भी solution मैं आपको provide कर दूँगा selfie क्लिक करने के बाद अब आप लोगों को यहाँ बाद नीचे blue को लागे button पर क्लिक करना save and continue अब इसके बाद आपके auto generated यह sign इसने दिखा दिये यहाँ पर आपको यहाँ पर sign manually का button दिख रहा है मैं arrow की help से आपको दिखा रहा हूँ आपको इस sign manually पर क्लिक करना है आप चाहें तो auto rotate भी अपने mobile का on कर सकते हैं ताकि आप लोग जैसे वीडियो देखते हैं यूट्यूब का उस manner में आप लोग sign कर पाएं मैं यहाँ पर on कर लेता हूँ प्राइविसी परपस के लिए मैंने sign को थोड़ा बिलर किया हुआ है आपको finger से sign कर लेने हैं जिसका account खोले उसी का sign करिएगा फिर आपको submit पर click कर देना है अब वापस से हमारा सीधा हो गया mobile अब आप लोग को यहाँ आप अपना bank और mobile नमबर देख रहा है आपके bank में यह mobile नमबर लिंक है तो आप यही डाल दीजिए तो edit पर click कर सकते हैं अब यहाँ पर आपको FNO activate करने को कह रहा है अगर आप चा कर देना है और continue पर click कर देना है तो यह थोड़ा सा लोडिंग लेगा अब यहाँ पर आप लोगों को यह ब्लू गला का जो बटन वह बना हुआ है इस पर click कर देना यह कुछ basic details देख रहे हैं आपकी देना की mobile नमबर फिर से आएगा OTP उपर mobile नमबर देख रहा जिसमें OTP आएगा आप फिल कर दीजिए से फिल करने का confirm पर click कर देना है नीचे blue color के बिटन पर अब guys आप लोगों यहाँ पर अपना annual income डालना है आप लोग average जितना भी आपका annual income हो अगर आप unemployed है तो आप एक से पांच लाग annual income डाल सकते है simply यह से some data के लिए रहता है app के तो यह basic data है अब next पर click कर देश से कोई लेना देना दे आपके pen card का अब आपको यहाँ आप अपना business type से लेट कर लेना है government job है business है क्या है तो वो जूश कर लीजे और नीचे blue color के बिटन पर click कर दीजिए employment type पे अब यहाँ पर आपको अपना father दर्सनेंड डालना है gender डालना है marital status डालना है क्या आप married है unmarried है क्या है जिसका आप account खोल रहे है उसी की साई details आपको डालनी है अब marital status चूश कर क्या आपको नीचे proceed पर click कर देना है then guys आप लोगो nominee के लिए do it later कर देना आप बाद में भी nominee जोड सकते हैं उसमें कोई प्रवलान है उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाए हुआ अब अगर कमेंट करेंगे तो आपको वीडियो का link भी प्रवाइड कर दूँगा अभी आप ऐसे ही account open कर लीजिए अब आपको यह नीचे blue को लगे बटन पर क्लिक कर देना है आपका form देख रहा है आपकी photo बगएरा लगी होगी इसमें simply proceed पर क्लिक कर देना है नीचे मैं Aero की help से आपको देखा रहा हूं फिर OTP आएगा आपके mobile नंबर पर जो आपका आधार से link है उस पर फिर से आपको OTP डाल देना है और verify OTP पर क्लिक कर देना है इस बटन पर फिर गाईज ये थोड़ा loading लेके देखे लिख के आगए we have received your document अब आपको three working days wait करना है अब three working days के बाद आपके mobile नंबर पर यहाँ पर आएगा एक SMS एंजलवां की तरफ से mail भी आएगा जो आका रिजिटर डीमेल आड़ी हो अब SMS भी आएगा three working days के अंदर आता है तो आपको आप three working days wait करना है आपका application submit हो चुका है अब यह verify करने में थोड़ा टाइम लेता है तो गाइस मेरे case में आपर देखे three working days का SMS भी आ चुका है आर टीम एंजलवां इस review your documents आप रिविव करें वो documents three working days आपको wait करना है मैं आपको दिखा रहा हूं आपको यहाँ एस SMS आ जागा लिगे मेरे case में same day पर देखे मेरा यहाँ पर आ चुका है user ID आपको यहाँ पर same day आ जाए तो बहुत अच्छी वाद है तो आप three working days वेट कर लीजेगा अब user ID आने का login कैसे करना वो भी मैं आपको दिखा देता हूं अब आपको एंजल वना को दोबारा से open करना है और यहाँ आपको get it started पर क्लिक करके mobile डालना है जो आपने डाला था पहले और OTP डालना है OTP mobile number डालेंगे तो यह password create करने को बोलेगा देखे create password confirm password तो password आपको एक टफसा रखना है जिसमें आपको alphabet, numeric और एक special character सब रखना है numeric में 4-5 आता है और alphabet आपको पता ही और special character dollar hash यह सब डालने है आपको फिर उसका यह रिमाग रहा है आप लोगों brokerage में off आप लोगों जितना ट्रेडिंग वगएरा करेंगे सब में ब्रोकरेज 500 रुपाय आप टूगा off मिलने वाले आप लोगों